हेलो हेलो हेलो, नमस्कार दोस्तों, मैं संजय डाबरा आप सभी विद्यार्थियों का हार्दिक स्वागत करता हूं DABRA CLASSES के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। प्यारे विद्यार्थियों, जैसा कि एक छोटा सा हमने शॉर्ट वीडियो का एक सेशन चला रखा था, 15 से 20 मिनट की एक छोटी क्लास, लेकिन वो 15 से 20 मिनट की जो क्लास हो रही है वो स्टूडेंट्स के लिए बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है और शायद मुझे ऐसा लगता है कि हर एक क्लास में से किसी ना किसी शिफ्ट में आपका क्वेश्चन आएगा। दोस्तों, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे आज की क्लास में जिस टॉपिक पर हम बात करने वाले हैं वो आपको थोड़ा इससे समझ में आ रहा होगा। हाँ सर, थोड़ा थोड़ा समझ में तो आ रहा है। दोस्तों, पिछली क्लास में मैंने अवतल और उत्तल दर्पण से बनने वाले प्रतिबिंबों के बारे में बताया था कि भाई हम वस्तु कहां रखेंगे, प्रतिबिंब कहां बनेगा, वस्तु कहां रखेंगे, प्रतिबिंब कहां बनेगा। इसी तरह आज की क्लास में हम लेंसों के ऊपर चर्चा करेंगे कि वस्तु कहां रखनी है और प्रतिबिंब कहां बनेगा। थोड़ा सा आ, मेरा ऐसा मानना है दोस्तों कि दर्पणों की बजाय लेंस जो है वो थोड़ा सा दिक्कत करेगा, लेकिन फिर भी अगर आप इस वीडियो को 15 से 20 मिनट अच्छे से देख लेते हो तो मैं आपको दावे के साथ कह रहा हूं आपका एक क्वेश्चन आज की क्लास में से सही होके जाएगा। यदि वीडियो अच्छी लगे तो लास्ट में लाइक जरूर कर देना, बाकी का नहीं तो मत करना, है ना। यदि आपको लगे कि सर वास्तव में मजा आ गया तो वीडियो को लाइक भी करना है, शेयर भी करना है, बाकी का काम मेरा है। चलिए दोस्तों, आज की क्लास में हम जो बात करेंगे वो हमारा टॉपिक होगा लेंसों में प्रतिबिंब कहां बनते हैं और कैसे बनते हैं। देखिए दोस्तों, दो प्रकार के लेंस होते हैं दोस्तों। एक तो हमारे पास में होता है उत्तल लेंस, बड़े ध्यान से समझना भाई। एक तो होता है उत्तल लेंस और एक होता है दोस्तों अवतल लेंस। 100% भाइयों, पिछला पेपर उठा के देख लीजिए, हर बार क्वेश्चन आ रहा है। दोस्तों, दोनों लेंसों में सबसे पहले हम उत्तल लेंस के बारे में बात करते हैं। आपको पता होगा उत्तल लेंस जो है बीच में से मोटा होता है और किनारों से क्या होता है, पतला होता है। दोस्तों, यहां पर जो बिंदु होता है उस बिंदु को बोलते हैं प्रकाशिक केंद्र बिंदु ओ। यहां पर पोल नहीं होता है, यहां पोल नहीं होता है, यहां पे होता है प्रकाशिक केंद्र बिंदु ओ। अब दोस्तों थोड़ा सा यहां से बीच में से एक लाइन ड्रॉ कर लेते हैं और यहां पे जब प्रकाश डाला जाता है तो प्यारे विद्यार्थियों उत्तल लेंस जो है प्रकाश की किरणों को, जी हां, उत्तल लेंस प्रकाश की किरणों को एक बिंदु पर मिलाता है और जहां प्रकाश की किरणें मिलती है दोस्तों आपको पता है वो ही उसका फोकस बिंदु या मुख्य फोकस कहलाता है। दोस्तों उत्तल लेंस प्रकाश की किरणों को एक बिंदु पे मिलाता है, इसलिए इसका दूसरा नाम अभिसारी लेंस देना। भूल मत जाना, उल्टा सीधा मत करना। जो प्रकाश की किरणों को मिलाएगा उसका नाम अभिसारी जाएगा। अब बहुत सी बार का कंफ्यूजन हो जाता है, जब हम दर्पण पढ़ के आते हैं ना तो ये वाला काम अवतल दर्पण ने किया था। जी हां, कंफ्यूजन मत होइए, ये वाला जो प्रकाश को मिलाने वाला जो काम है वो अवतल दर्पण ने किया था। जी हां, अवतल दर्पण ने। ऐसा लेंस में कौन करता है? उत्तल लेंस। जी हां, उत्तल लेंस भी प्रकाश की किरणों को एक बिंदु पर मिलाता है, इसलिए हम इसको अभिसारी लेंस का नाम देते हैं। ठीक है सर, यह है हमारा अवतल लेंस। दोस्तों अवतल लेंस, यहां जो बिंदु होता है उसका नाम है प्रकाशिक केंद्र बिंदु ओ, प्रकाशिक केंद्र बिंदु ओ है। दोस्तों जब हम यहां पे प्रकाश डालते हैं, जब आप इस पे प्रकाश डालोगे तो ये वाला लेंस, ये वाला लेंस, ये वाला लेंस भाई में प्रकाश की किरणों को डाइवर्ट करता है, फैलाता है, फैलाता है, फैलाता है, फैलाता है। इसलिए इस लेंस का दूसरा नाम है, इस लेंस का दूसरा नाम है दोस्तों अपसारी लेंस। ठीक है, इस लेंस का दूसरा नाम है अपसारी लेंस। ठीक है गुरुजी, ये बात क्लियर हो गई। अपसारी, ये है अभिसारी, वो है अपसारी। लेकिन दोस्तों एक छोटी सी बात मैं यहां बोल देता हूं, इस वाले लेंस में प्रकाश की जो किरण है ये पीछे की ओर मिलती हुई प्रतीत होती है। वास्तव में इसका काम फैलाने का है, लेकिन इस वाले लेंस में प्रकाश की जो किरण है पीछे की ओर मिलती हुई प्रतीत होती है, तो यहां पर फोकस बिंदु ये जाएगा। अब बात आती है एक बात और दोस्तों, इस लेंस की जो फोकस दूरी होगी, इस वाले लेंस की फोकस दूरी, भैया इसके राइट हैंड साइड की दूरी प्लस में लेते हैं और पीछे वाली जो दूरी है वो आपकी किस में लेते हैं, माइनस में। समझिए, अगर क्वेश्चन आए कि उत्तल लेंस की फोकस दूरी किस में लेनी है, प्लस में। बहुत सारे जब हम न्यूमेरिकल करते हैं ना, बड़ा काम में आते हैं। तो उत्तल लेंस की फोकस दूरी हमेशा धनात्मक होती है, जबकि अवतल लेंस की फोकस दूरी ऋणात्मक होती है। आगे वाली दूरी धनात्मक और ऐसे समझिए पीछे वाली दूरी ऋणात्मक होती है। अब दोस्तों बात आती है प्रतिबिंब की। सबसे मेन चीज दोस्तों, उत्तल लेंस में कुल छह स्थिति बनती है, अच्छे से समझना। उत्तल लेंस में कुल छह स्थिति बनती है दोस्तों। कितनी स्थिति? छह स्थिति। दोस्तों पांच स्थितियों में, साफ साफ लिख रहा हूं, पांच स्थितियों में जो प्रतिबिंब है वास्तविक बनता है और उल्टा बनता है। लेकिन स्थिति नंबर छह, स्थिति नंबर छह अपवाद है। यहां पे जो प्रतिबिंब बनेगा वो आभासी बनेगा, सीधा बनेगा और वस्तु से क्या बनेगा, बड़ा बनेगा। जी हां भाइयों, उत्तल लेंस अवतल दर्पण की तरह काम करता है। उत्तल लेंस अवतल दर्पण की तरह काम करता है। अवतल दर्पण में भी छह कंडीशन बनाई थी मैंने और कंडीशन नंबर छह अपवाद थी। ऐसे ही यहां पर भी छह कंडीशन बनेंगी और पांच स्थितियों में यहां जो प्रतिबिंब बनेगा वो वास्तविक और उल्टा ही बनता है। लेकिन एक अपवाद भी है दोस्तों, भूल मत जाना। स्थिति नंबर छह पर जो प्रतिबिंब बनेगा वो आभासी बनेगा, सीधा बनेगा और बड़ा बनेगा। तो यहां पर मैं कुल छह स्थिति आपको बना के जाऊंगा। चलिए इधर देख लीजिए दोस्त, अवतल लेंस में क्या होगा। अवतल लेंस में कुल दो स्थिति बनती है दोस्तों। जी हां, कुल दो स्थिति बनती है। अवतल लेंस में कुल दो स्थिति बनती है, यहां कोई अपवाद नहीं है। यहां पे जो प्रतिबिंब बनेगा वो आभासी बनेगा, आभासी बनेगा, सीधा बनेगा और हमेशा वस्तु से छोटा बनेगा, हमेशा वस्तु से छोटा बनेगा, कोई अपवाद नहीं है। जी हां, फिक्स है, हमेशा, जी हां, हमेशा वस्तु से छोटा बनेगा। तो मैं कुल मिला के आपको आठ कंडीशन बताऊंगा, छह कंडीशन उत्तल लेंस की और दो कंडीशन अवतल लेंस की। और इस तरह से सीखना कि भैया आपका क्वेश्चन मिनटों में नहीं सेकंडों में सही होना चाहिए। दोस्तों अब मैं आपको उत्तल लेंस की सही सही कंडीशन बताने जा रहा हूं। दोस्तों मेरे कहने से इस चीज का बड़ा ध्यान रखना है आपको। ये हमारा उत्तल लेंस है दोस्तों, बड़ा मोटा बना लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। अब यहां क्या होगा, यहां सेंटर पॉइंट ओ है, इसको बोलते हैं प्रकाशिक केंद्र बिंदु ओ। मेरा भाई इसमें जो दिक्कत है ना, बस वो दिक्कत है पॉइंट लगाने की। कैसे गुरुजी? भाई इसमें ये दिक्कत है, ध्यान से सुनना, बस यही है मेन चीज यही है दोस्तों। इधर जो बिंदु है ये है हमारा F1, ये जो बिंदु है ये 2F1 है, और इधर यहां जो बिंदु होगा ये अनंत होगा। जी हां दोस्तों, प्लीज ये बिंदु ही मेन पॉइंट है, ये बिंदु अच्छे से लगने चाहिए। अगर यहां कुछ गड़बड़ी हुई ना तो बोलने और बताने में बड़ी दिक्कत हो जाएगी। इधर क्या है, इधर जो बिंदु है ना दोस्तों, ये चलते हैं F2, जी हां दोस्तों, टू एफ टू और अनंत भाई प्लीज ये बिंदु लगाना सीख जाओ। मैं तो कह रहा हूं ये रियलिटी है कि बहुत सारे स्टूडेंट्स तो इन बिंदु लगाने में ही प्रॉब्लम कर जाते हैं। अगर ये बिंदु अच्छे से नहीं लगा तो दिक्कत खड़ी होने वाली है। प्लीज इसको आप दो बार तीन बार बना बना के देख लेना। इधर देखो F one, two F one, three F one, four F one. देखो मैं एक चीज बना दूं, ये वास्तव में अगर बात करूं तो ये वास्तव में मुख्य फोकस है और ये वास्तव में वक्रता केंद्र सी है। जी हाँ, यही वास्तविकता है। लेकिन हम लेंस में इसको, इसको हम F2 बोलेंगे और इसको हम टू एफ टू बोलते हैं। इसके बारे में अगर ज्यादा जानकारी करनी है, अगर आपको ज्ञाता ही बनना है तो प्ले स्टोर पे जाइए, DABRA classes Jaipur application download करो, जहां पे ऑप्टिक्स को हमने 19 घंटे पढ़ाया है। जी हाँ, 19 क्लास ऑप्टिक्स के ऊपर हमने आपको पढ़ा रखी है। 1 2 3 4 5 10 नहीं, 19 घंटे वहां पर हमने आपको ऑप्टिक्स पढ़ाया है। तो जी हाँ, ये हम एक रिवीजन के हिसाब से वीडियो आपको बना रहे हैं कि कम टाइम में आपका ये टॉपिक रिवीजन हो जाए। चलिए दोस्तों, ये बिंदु लगा देंगे सर हम। तो अगर ये बिंदु आप लगा दो तो छह बार वस्तु रख लेना। कितनी बार? छह बार। कहां कहां? नंबर एक भाई, बिना पूछे वस्तु अनंत पे रख देना, नंबर एक। फिर रख लेना यहां पे, इसको बोलना अनंत और टू एफ वन के बीच में, ठीक है गुरुजी। तीसरी बार वस्तु टू एफ वन पे रख देना। एक एक स्टेप आगे बढ़ो। चौथी बार यहां रख लेना एफ वन और टू एफ वन के बीच में। पांचवी बार कहां रख लेना? एफ वन पे रख लेना। और छठी बार वस्तु यहां रख लेना एफ वन और ओ के बीच में। वस्तु छह बार रखा हुआ आएगी भैया। कंडीशन कितनी बनेगी? छह कंडीशनें बनेगी। पहले अनंत पे रख लेना, फिर अनंत और टू एफ वन के बीच में रख लेना। इसको ऐसे भी बोला जाता है टू एफ वन से परे, टू एफ वन से परे, परे का मतलब पीछे, टू एफ वन से परे, फिर टू एफ वन पे लाना, फिर टू एफ वन और एफ वन के बीच में, फिर एफ वन पर और फिर एफ वन और ओ के बीच में वस्तु छह बार इस तरीके से रख लेना। और इधर मैं बनाऊंगा इसका प्रतिबिंब, बहुत अच्छे से प्रतिबिंब बना रहा हूं, सुन लीजिए। स्थिति नंबर एक दोस्तों, बहुत अच्छे से देख लो। जब वस्तु अनंत पे होती है तो प्रतिबिंब उसका एफ टू पे बनता है। जी हां, पहला प्रतिबिंब यहां बनेगा। कैसा बनेगा? वास्तविक बनेगा, उल्टा बनेगा और बिंदु नुमा बनेगा। भैया अच्छे से समझ लेना, मजा आ जाएगा। स्थिति नंबर एक, जब वस्तु 2f2 से परे रखी है, इधर है 2f1 के यहाँ है, परे पीछे, तो प्यारे विद्यार्थियों आपको क्या करना है, वस्तु यहाँ रख दी, प्रतिबिंब पीछे जाएगा, प्रतिबिंब बनेगा इस बार F2 और 2f2 के बीच में। कैसा बनेगा? वास्तविक बनेगा, उल्टा बनेगा और वस्तु से छोटा बनेगा, वस्तु से छोटा बनेगा, छोटा बनेगा। स्थिति नंबर तीन पर आ जाइए, वस्तु आ गई 2f1 पर, एक स्टेप पीछे चले जाओ। जब वस्तु 2f1 पे होती है तो उसका प्रतिबिंब 2f2 पे बनता है। जी हाँ, वास्तविक बनता है, उल्टा बनता है और बराबर। भैया स्थिति नंबर तीन का ध्यान रखना। स्थिति नंबर तीन पर बिंब और प्रतिबिंब दोनों बराबर हो जाता है, परीक्षा में छपेगा। जितनी बड़ी वस्तु होगी उतना ही बड़ा प्रतिबिंब होगा, मतलब आवर्धन क्षमता का मान क्या आएगा? देखो समझना, कौन कौन समझ गया? आवर्धन क्षमता का मान माइनस एक आएगा। भैया समझे क्या लिखा है मैंने? माइनस एक का मतलब है जो प्रतिबिंब होगा वो माइनस का मतलब है उल्टा होगा, माइनस का मतलब है उल्टा होगा, वास्तविक होगा, उल्टा होगा, एक का मतलब है वस्तु के बराबर होगा। पिछली वीडियो जरूर देखना भाई, बहुत काम की वीडियो है। आवर्धन क्षमता क्वेश्चन लेके उड़ेगी पेपरों के अंदर, तो प्लीज माइनस का मतलब है वास्तविक और उल्टा, प्लस का मतलब होता है आभासी और सीधा, और एक का मतलब है कि आवर्धन क्षमता का मान एक है, इसका मतलब बिंब और प्रतिबिंब बराबर होंगे, बिंब और प्रतिबिंब क्या होंगे? बराबर होंगे। ठीक है, स्थिति नंबर चार पर आ जाइए। स्थिति नंबर चार, जब वस्तु कहाँ रखी है? F1 और 2F1 के बीच में, तो वस्तु एक स्टेप आगे लाए है, प्रतिबिंब को एक स्टेप पीछे भेज दो। अब प्रतिबिंब बनेगा 2F2 से परे, जी हाँ चार नंबर, 2F2 से परे, परे का मतलब पीछे, 2F2 से परे कैसा बनेगा? वास्तविक बनेगा, उल्टा बनेगा और बड़ा बनेगा। स्थिति नंबर पांच, वस्तु F1 पर रखी है तो उसका जो प्रतिबिंब जाएगा वो अनंत पे जाएगा। नंबर पांच, प्रतिबिंब अनंत पे जाएगा, वास्तविक होगा, उल्टा होगा और आवर्धित, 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 बहुत बड़ा, बहुत बड़ा, आवर्धित का मतलब है बहुत बड़ा बनेगा। दोस्तों इसके साथ सबसे इंपॉर्टेंट है स्थिति नंबर छह, अपवाद है। दोस्तों ध्यान रखना, बार बार बोल रहा हूं, स्थिति नंबर छह फिर कह रहा हूं ध्यान रखना, जब वस्तु F1 और O के बीच में हो, F1 और O के बीच में हो, तो इसका जो प्रतिबिंब बनेगा ये बिंब की ओर बनेगा, जिधर वस्तु रखी है इधर ही बनेगा, जिधर वस्तु है इधर ही बनेगा। लेकिन बिंदु मत बोलना, आप कुछ मत बोलना, आप तो ऐसे लिख लेना बिंब की ओर। छह का आंसर है ये, छह का आंसर है, प्रतिबिंब आभासी होगा, सीधा होगा और बड़ा होगा। अब ये मत बताना कहाँ बनेगा, नहीं प्लीज ये मत बोलना कहाँ बनेगा। अगर आप ऐसे बोल दो सर टू एफ वन और एफ वन, नहीं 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 नहीं, आपको ये नहीं बोलना, आपको तो ये बोलना है कि इस स्थिति में जो प्रतिबिंब बनेगा वो बिंब की ओर बनेगा। जिधर वस्तु रखी गई है इधर ही बनेगा, जिधर वस्तु रखी गई है इधर ही बनेगा, बिंब की ओर बनेगा, बिंब की ओर बनेगा, या लेंस के पीछे की ओर बोल देना, लेंस के पीछे की ओर बोल देना। NCERT में क्या बोल रखा है वो भी मैं यहां पे आपको एक बार क्लियर करा देता हूं। दोस्तों इसको एक बार वीडियो रोक के देख लेना। ये छह स्थिति है पूरी हमारी। वस्तु अनंत पर, देखो छोटा कर लेते हैं थोड़ा सा, वस्तु अनंत पर टू एफ वन से परे, टू एफ वन पर, एफ वन और टू एफ वन के बीच में एफ वन पर, और लास्ट पॉइंट है छठा नंबर का एफ वन और ओ के बीच में। तो देखो प्रतिबिंब कहां बनेगा, जिस और बिंब है, जिस और बिंब में वस्तु जिधर रखी गई है लेंस के उसी ओर, जिस और वस्तु रखी गई है बड़ा बनेगा, बड़ा बनेगा, आभासी होगा, सीधा होगा और बड़ा होगा, आभासी होगा, सीधा होगा और बड़ा होगा। ज्यादा बड़ी तो नहीं हो रही है वीडियो, ठीक है भाई, पंद्रह मिनट की तो हो ही गई, बीस मिनट का टारगेट किया है, कोई बात नहीं। अब आते हैं <clears throat> दोस्तों अवतल लेंस, कोई बात नहीं, बीस मिनट की हो गई तो क्या हो गया। अवतल लेंस भाइयों, अवतल लेंस में कुल दो स्थिति बनेगी, अवतल लेंस में कुल दो स्थिति बनती है। बीस मिनट में दो घंटे का काम हो रहा है। दोस्तों यहां क्या करें, दोस्तों एक चीज फिर बता दूं, दोस्तों यहां पर आपका फोकस बिंदु पीछे की तरफ था, अभी प्रकाश की जो किरण है पीछे की ओर मिलती हुई प्रतीत हो रही थी, तो ये यहां पर हम लिखेंगे एफ वन, ये फोकस बिंदु है दोस्तों, ये है यहां पर फोकस बिंदु और ये है ओ। दोस्तों ध्यान रखना ये भी कंफ्यूजन वाला है। सबसे पहले आपको वस्तु को अनंत पे रखना है, स्थिति नंबर एक। जी हाँ गुरुजी, वस्तु अनंत पे रख दी, बताइए इसका प्रतिबिंब कहां बनेगा। मेरे भाइयों प्लीज अच्छे से समझ लो क्यों गलती कर रहे हो, कंफ्यूजन दूर करिए। जब वस्तु अनंत पे रखी जाए कुल कितनी स्थिति बनेगी यहां, दो स्थिति बनेगी। कितनी स्थिति बनेगी, दो, कोई अपवाद नहीं है। जब वस्तु अनंत पे रखेंगे तो इसका प्रतिबिंब फोकस पर बनेगा, यहां बनेगा, ऐसे समझ लीजिए। ये पहले का आंसर है। प्रतिबिंब कैसा होगा, आभासी होगा, सीधा होगा और बिंदु नुमा होगा। आभासी होगा, सीधा होगा और बिंदु नुमा। पहला पॉइंट क्लियर है, ठीक है गुरुजी। आभासी होगा, सीधा होगा और बिंदु नुमा होगा, ठीक है। पॉइंट नंबर दो, पॉइंट नंबर दो। अब वस्तु कहां रख रहे हो, प्लीज इस पॉइंट को सुनना। ये वस्तु यहां रख दो, क्या बोलोगे, कहां रखिए वस्तु? प्लीज मुझे पता आप गलत बोलोगे, आप बोलोगे अनंत और एफ वन के बीच में। नहीं भाई प्लीज मेरी बात को समझिए, ऐसे समझो थोड़ी देर के लिए बिंदु है ही नहीं है। जी हां, ये बिंदु है ही नहीं है। अब वस्तु प्लीज मेरी बात को सुन लो यारो, ये बिंदु है ही नहीं है, वास्तव में ये बिंदु है ही नहीं है। तो वस्तु यहां रखिए अनंत और ओ के बीच में। जी हां, थोड़ी देर इसको भूल जाओ, भूल जाओ, भूल जाओ, भूल जाइए। वस्तु कहां रखिए, अनंत और ओ के बीच में, अनंत और ओ के बीच में रखिए, अनंत और ओ के बीच। ये बिंदु वास्तव में होता ही नहीं है, ये बिंदु वास्तव में होता ही नहीं है। ठीक है गुरुजी, स्थिति नंबर दो, वस्तु कहां है, अनंत और ओ के बीच में, तो इसका प्रतिबिंब कहां बनेगा गुरुजी, प्रतिबिंब बनेगा एफ और ओ के बीच में। जी हां, एफ और ओ के बीच में बनेगा, एफ और ओ के बीच में बनेगा, वही आभासी होगा, आभासी होगा, सीधा होगा और वस्तु से छोटा होगा। जी हां, दो ही स्थिति बनेगी यहां पर। और मैंने बता दिया, एक बार प्रतिबिंब जब अनंत पे रखोगे तो प्रतिबिंब F1 पे बनेगा और अनंत और O के बीच में रखोगे तो प्रतिबिंब F1 और O के बीच में बनता है। दोस्तों ये कुल मिला के आठ स्थिति है। और आज इस वीडियो को सेव कर लेना दोस्तों, जिस दिन पेपर दे के आओगे मैं एक एक करके बता दूंगा। इससे पहले वाली वीडियो, ये चौथे नंबर की वीडियो है, चौथे नंबर की ये शॉर्ट वीडियो है दोस्तों, और इससे पहले जो वीडियो बनाई थी उसको जरूर देखना। मैं कह रहा हूं हर एक वीडियो आपके काम में आने वाली है। तो आप विद्यार्थियों को अगर मेरी ये वीडियो पसंद आ रही हो तो प्लीज आप वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना, और भैया आपका लाइक और शेयर ही मेरी मजबूती है। छोटी सी सूचना है जाते जाते, जो भी विद्यार्थी रेलवे की तैयारी कर रहा है वो मेरे एप्लीकेशन से जाके बहुत अच्छे से पूरा NCERT पढ़ सकता है। दोस्तों कंप्लीट NCERT जिसकी फीस जो है हमने फोर डबल नाइन रखी है, इसमें हम आपको फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी और साथ में numerical, class notes, mock test सब आपको उपलब्ध करा रहे हैं दोस्तों। चार सौ निन्यानवे रुपए में एक साल की वैलिडिटी। आप बहुत सारी डेमो क्लास वहां पर देख लीजिए। यदि आपको अच्छा लगे तो मेरे दोस्त ये रहा DABRA CLASSES JAIPUR एप्लीकेशन और ये रहे हमारे कॉन्टैक्ट नंबर जिन पर आप संपर्क कर सकते हो। अब सुनिए छोटी सी काम की बात दोस्तों, अभी ये ऑफर चल रहा है जिसमें आपको ये फीस मात्र और मात्र दो सौ रुपए कर दिया, एक सौ निन्यानवे रुपए में वो ही कोर्स मिल रहा है। ये दिवाली महा ऑफर है दोस्तों, पांच सौ रुपए का कोर्स मात्र एक सौ निन्यानवे रुपए में एक साल की वैलिडिटी के साथ में मिल रहा है। तो आप जरूर से भाई समय हो तो एक बार साइंस पढ़ लीजिए, बाकी का अगली शॉर्ट वीडियो में फिर मिलते हैं। थैंक यू, धन्यवाद।